हेलो प्यारे बच्चों, आपका फिर से स्वागत करते हैं आज की hindi कक्षा में। तो छात्रों, पिछले सेशन में हमने पाठ पाँच चिट्ठी में चिट्ठी की महिमा को कविता के माध्यम से पढ़ा था और अभ्यास कार्य की चर्चा की थी। आज हम एक बार फिर पेज इकतालीस पर भाषा की बात की एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे। चलिए बढ़ते हैं अपने पृष्ठ इकतालीस की ओर। ध्यान से सुनिए, वाक्य में जिस शब्द से हमें किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। प्रत्येक वाक्य में क्रिया अवश्य होती है। बेटा, क्रिया मीन्स एक्शन। आज की एक्सरसाइज फर्स्ट इसके साथ ही संबंधित है, जिसमें हमने क्रिया शब्दों को छांट कर लिखना है, मीन्स चुनकर लिखना है। बेटा, इन वाक्यों में से आपने काम वाले शब्दों को चुनना है और लिख देना है। जैसे पहला वाक्य है, मोहन चिट्ठी लिखता है। इसमें बताओ मोहन क्या काम कर रहा है? जी हाँ, लिखने का। तो हमारा उत्तर होगा लिखता है। आपने उस क्रिया शब्द को पहले रेखांकित मीन्स अंडरलाइन करना है। उसके पश्चात आपने रेखांकित शब्दों को सामने दी गई लाइंस में लिखना है। उदाहरण के लिए एक एक उत्तर मैंने आपको लिखकर हर एक्सरसाइज को करने का ढंग बताया है। आपने उसी के अनुसार अपने अन्य उत्तरों को हल करना है। अगला वाक्य देखिए, अध्यापिका पढ़ा रही है। इसमें अध्यापिका कौन सा काम कर रही है? पढ़ाने का। तो आपको ज्ञात हो गया होगा कि आप उत्तर में क्या लिखोगे, पढ़ा रही है। नेक्स्ट is बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं। इसमें काम क्या हो रहा है? उड़ाने का। तो आप उड़ा रहे हैं को चुनोगे। अगला है, माली पौधों को पानी देता है। बेटा, यहाँ सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस में नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पर पानी देता है को अंडरलाइन करेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज है, निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। बेटा, प्रयोग कीजिए मीन्स वाक्य बनाइए।
बेटा, मैं आपको वाक्य बनाने का ढंग सिखा रही हूँ। आप अपनी बौद्धिक क्षमता के अनुसार दिए गए शब्दों के वाक्य बनाकर लिखेंगे। पहला शब्द चिट्ठी है, तो आप चिट्ठी शब्द से कोई भी वाक्य बना सकते हैं। जैसे मैंने उदाहरण के लिए लिखा है, रोहन ने मामा को चिट्ठी लिखी, अथवा आधुनिक युग में चिट्ठी का प्रचलन कम होता जा रहा है। आगे शब्द है अखबार। अखबार पढ़ने से हमारा ज्ञान बढ़ता है। नेक्स्ट इज मेहनत, तो वाक्य बनेगा, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। लास्ट इज दुनिया, तो आप वाक्य बना सकते हैं, कोरोना ने दुनिया में कोहराम मचाया हुआ है। नेक्स्ट एक्सरसाइज बहुत ही रोचक और आसान है। इसमें आपने मुहावरों को उनके अर्थों से मिलाना है। सबसे पहले आप दिए गए मुहावरों से पहले नंबरिंग कर लेंगे। जैसे मैंने उदाहरण के लिए आपको कर कर बताया हुआ है। उसके बाद आपने अपना उत्तर ढूंढना है। जैसे पहला मुहावरा है उल्लू बनाना, तो इसका अर्थ क्या होगा? मूर्ख बनाना। तो आपने मूर्ख बनाना के बाद में इसका उत्तर नंबर एक लिख देना है। इसी प्रकार आपने मुहावरों को पढ़कर उनके उत्तर के बाद नंबरिंग करते जानी है। सेकंड इज नौ दो ग्यारह होना मीन्स भाग जाना। अगला मुहावरा है फूला ना समाना मीन्स बहुत खुश होना। और अंत में है दांत पीसना मीन्स क्रोध करना। तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें।